सेब का खेति करने के टाइम में पहले ही तो आपको करना पड़ेगा जह गड़ा का. गड़ा में साइज एक मीटर वाई, एक मीटर वाई, एक मीटर होना चाहिए, फिर गड़ा में आपका खाद जो देना है, जे दस किलो आपका फार्मियन मैनियोर, फिर उसके साथ 40 ग्राम नाइटोजेन, 80 ग्राम फोस्परास, 40 ग्राम पतासियाम, ये मत्रा देकर आपको पुषा एपल रूस्ट्रक 101, जो कि आपका समी विगरास है, इसमें एपल स्कैब का फिल रेजिस्टेंट भी है, आपका पौडर मिल्डियो रेजिस्टेंट है, उली एफिड इसके रेजिस्टेंट है, तो इसलिए ये रूस्ट्रक आप यूस कर सकते है, उसके बाद आप आपको करेंगे जे सेकेंड जो है हाईब्रिड वर्याइटी, कोई चाहेंगे जो आपका एपल स्कैब रेजिस्टेंट वर्याइटी हमारा पास है पुसामर तरह प्राइट, जो कि रॉयल डेलिस्यास के प्राइमेर के साथ क्रॉस हुआ था, तो उसको उगाय सकते है, जहा तो आप मिट्टर्म करेक्शन का हिसाब से बुके पोलीनेशन कर सकते है, फिर आपको खेतों में मदुमक्य का जो हम एक दो बी हाइब पार एकर में रेकमेंट करते है, वो लगा सकते है, तो उसके बाद आपको आएगा विंटर में जैसे आपका पूनिंग, पूनिंग का जोरूरी है क्योंकि पोरिंग में आपका स्पार फार्मेशन होंगे, जिसमें आपका फूटिंग आएगा, इसके में जो बीमारी है, देखिए, एपिल स्कैब पहले खट गया था, फिर दोबारा इसमें आ रहा है, अभी स्पराडी गोय में, तो इसलिए आपका एक स्प्र आपको नाजल स्प्रे करिए, वालनाट साइज जो फूट होता है, उसमें डोडिन करिए, बा मेरियम करिए, उसके फिर वालनाट से 20 देज के बाद आप नेटिवो स्प्रे करिए, और प्री हर्पेस्ट के ताइम में कैप्टन करिए, यह तो स्कैब के लिए, जैसे प्री म मेजार में की नेटीव हो करिये, इंटर में कोई ट्रैप लगा के उलिया पिट को जब अच्छे तरह फेबरेल कमिनिटिसन में उपर में चरता है, उसी दाई में ट्रैप करके इसको मार सकते है